नमस्कार, मैं Dinesh Khatri TT public senior secondary school के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हम क्लास नाइन्थ के क्वेश्चन आंसर लेके आपके सामने प्रस्तुत थे। हमने पिछले वीडियो में चैप्टर पढ़ा था माटी वाली कृतिका का पाठ क्रमांक चार। आज हम उसके प्रश्न उत्तर करेंगे। पहला प्रश्न देखिए क्या है, शहरवासी सिर्फ माटी वाली को नहीं उसके कंटर को भी अच्छी तरह पहचानते हैं। आपकी समझ से वे कौन से कारण रहे होंगे जिनके रहते माटी वाली को सब पहचानते थे? तो पहला कारण तो आपको बताया था कि उस पूरे गांव में एक उस माटी वाली के अलावा और कोई माटी वाली नहीं है, है ना। तो एक इस वजह से भी वो सभी के घर को जानती थी, सब घर वाले उसको जानते थे। और सभी ने सभी के घरों में चूल्हा चौका करने के लिए लाल मिट्टी की ज़रूरत पड़ती थी, तो वह हर एक घर पे जाती थी। तो ये सारे कारण है। देखो अब उत्तर क्या है, शहरवासी माटी वाली तथा उसके कंटर को इसलिए जानते होंगे क्योंकि लाल मिट्टी की ज़रूरत चूल्हे चौके की लिपाई के लिए हर घर की थी। पूरे टिहरी शहर में घर घर में लाल मिट्टी देने का काम करने वाली वो अकेली थी, उसका कोई प्रतिद्वंदी नहीं था, इसलिए सभी उसके ग्राहक थे। चूँकि उसका कनस्तर बिना ढक्कन का था जो ऊपर से खुला रहता था, इसलिए लोग उसके कनस्तर को पहचानते थे। देख लीजिए ये आंसर हो गया कि एक अकेली वो औरत थी और कोई प्रतिद्वंदी था नहीं, प्रत्येक घर में वो जाती थी, इसलिए सभी उसको जानते थे। दूसरा, उसका जो कनस्तर था, जो कंटर, वो कंटर था ऊपर, उसके ऊपर का क्या था, ढक्कन खुला था, है ना, यानी वो कटा हुआ था, तो उसके कनस्तर को भी सभी पहचानते थे। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखिए, माटी वाली के पास अपने अच्छे या बुरे भाग्य के बारे में ज़्यादा सोचने का समय क्यों नहीं था? तो देखिए, माटी वाली के पास अपने अच्छे या बुरे भाग्य के बारे में ज़्यादा सोचने का समय नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि वह हर दिन सुबह उठकर माटा खाना जाती और फिर शाम तक उसे बेचती, फिर घर आकर उसे अपने और बूढ़े के लिए भोजन भी बनाती। ठीक है, तो उसके बाद ज़्यादा सोचने के लिए समय क्यों नहीं था? क्योंकि वह एक तो गरीब महिला थी और वह हमेशा सुबह माटा खाना जाती, वहाँ से मिट्टी लेती और पूरे दिन उसे बेचकर शाम के समय घर आती और घर आने के पश्चात उसे अपने और अपने पति के लिए भोजन बनाना पड़ता, इसलिए उसको अपने भाग्य के बाद सोचने के ज़्यादा समय नहीं था। अगला प्रश्न देखें, भूख मिट्टी मीठी का भोजन मीठा से क्या अभिप्राय है? एक बार ठकुराइन ने कहा और एक बार इस वृद्धा ने कहा था। तो इस बात का असर क्या है कि जब मनुष्य भूखा होता है तो उसका विशेष ध्यान भूख मिटाने पे होता है, न कि यह स्वादिष्ट भोजन की खोज करता है। यानी जब आदमी मनुष्य भूखा होता है तो उसे जैसा भी भोजन मिलता है वह उसे खाना जाता है, वह ये नहीं सोचता कि इसमें स्वाद है या नहीं। यानी भूख लगे होने पर भोजन की मिठास नहीं देखी जाती, इसलिए भूख खुद ही भोजन में मिठास पैदा कर लेती, इसलिए कहा जाता है भूख मीठी या भोजन मीठा। ठीक है, अगला प्रश्न देखें, ये तीन प्रश्न हो चुके हैं। चौथा प्रश्न देखें, इसका कुल आठ प्रश्न है। पुरखों की गाड़ी कमाई से हासिल की गई चीज़ों को आराम के भाव बेचने का मेरा दिल गवाही नहीं देता। मालकिन के इस कथन के आलोक में विरासत के बारे में आपके विचार क्या है वो लिखने। देखिए, हमारे पुरखों ने अपने, हो सकता है कि जो इच्छा अनुसार भोजन करना हो भोजन ना करके पैसे बचाकर हमारे लिए कुछ हासिल करके रखा है और हम उनकी उन कमाई हुई वस्तुओं को सस्ते भाव में बेच देते हैं, तो वो अच्छी बात नहीं है। ये मालकिन ने भी कहा है, उसमें अब अपने विचार लिखने। तो उत्तर देखिए क्या है, पूर्व द्वारा पूर्वजों पूर्वजों द्वारा दी गई चीज़ें विरासत होती है। मालकिन को पीतल के बर्तन विरासत में मिले थे। ठीक है, अब मालकिन को जो पीतल के बर्तन मिले थे वो विरासत में मिले थे, यानी उनके पूर्वजों द्वारा कमाए गए थे और वह उन्हें बहुत संभाल के रखती थी। चूँकि उसके मन में विरासत के प्रति आदर, सम्मान और प्रेम की भावना थी, यानी उसे जो विरासत में मिला था उसके प्रति वह आदर करती थी, उसका सम्मान करती थी और प्रेम की भावना थी, क्योंकि हमारे पूर्वजों ने हमारे लिए इकट्ठा किया है। चूँकि उसे पता था कि पूर्वजों ने उन चीज़ों को कड़ी मेहनत और अभाव में खरीदा उसने, क्योंकि उसे पता था कि भाई ये जो हमारे लिए वस्तुएँ खरीद के रखी है पूर्वजों ने, वो उन्होंने बड़ी मेहनत की होगी, है ना। तो उसकी वजह से उन्होंने क्या कहा है यहाँ कि बहुत ही वो कीमती वस्तु है, विरासत की चीज़ें इसके लिए और क्या है, अनमोल है, इसलिए उसकी विरासत की चीज़ें क्या होगी, अनमोल। यानी अब अपन भी यदि अपने आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ इकट्ठा करना चाहते हैं तो ज़रूर हम अपना मन मारेंगे, यानी कुछ चीज़ें लेनी होगी नहीं लेके हमारे भविष्य के लिए अपन सोचेंगे, बच्चों के लिए। तो वही चीज़ ने लिखी कि बड़े मेहनत करके और अभाव से हमने उन वस्तुओं को खरीदा और फिर हमारे पूर्वजों के लिए आने वाले बच्चों के लिए रखा है, आने वाले बच्चे उसे बेचते हैं तो वो अच्छी बात नहीं है, है ना। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, माटी वाली का रोटियों का किस तरह का हिसाब लगाना उसकी किस मजबूरी का प्रकट करता है। यानी उसने हिसाब लगाया था कि आज इतनी रोटियां मिली, आज मैं खाऊंगी, घर जाऊंगी, उसको एक दूंगी और आज प्याज भी ले रही है ना वो, तो वो क्यों लगाया, किस तरह की भावना प्रकट हो रही है। माटी वाली का रोटियों का हिसाब लगाना उसकी गरीबी को प्रकट करता है कि वो गरीब है, है ना, खाने के लिए रोज इतना भोजन नहीं मिलता है। उससे अपने और बूढ़े पति का पेट भरना होता था, इसलिए वह किसी घर में मिली रोटियों को गिनती और अपने पति के लिए बचा कर लाती। देखो वो गरीब थी, इसलिए जब भी उसे कहीं पे भी किसी घर से रोटियां मिलती तो वह उसे पहले गिनती और फिर वो अपने और अपने बूढ़े के लिए पेट भरने के लिए उसे रखती, कुछ खुद खाती, कुछ बचा कर उसे दे देती ताकि वो बूढ़ा भी पेट भर सके। ठीक है, अगला प्रश्न, आज माटी वाली बुढ़े को कोरी रोटियां नहीं देगी, इस कथन के आधार माटी वाली के हृदय में जो भाव उमड़े वो अपने शब्दों में। बूढ़े पति के अलावा माटी वाले का कोई अपना नहीं था, वह अभावग्रस्त जीवन जी रही थी, जिस कारण वह अपने बीमार पति के लिए अच्छे भोजन नहीं जुटा पाती थी। परंतु उस दिन वो अपने पति के लिए तीन रोटियाँ बचा कर लाई थी, है ना? जहाँ से हुई वो रोटियाँ बचा कर लाई। उसने अपनी आमदनी से प्याज खरीदा। उसने सोचा था कि वह घर जाकर सब्ज़ी बनाएगी और पति के सामने परोसेगी। आज उसके पति को रूखा सूखा नहीं खाना पड़ेगा। अपने पति के प्रति ये सोच माटी वाली को असीम स्नेह कर्तव्य को दर्शाती है, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें दिखाती है कि माटी वाले अपने पति से भी बड़ा स्नेह रखती है और उसका कर्तव्य है तो उस कर्तव्य को अच्छे तरह से पूरा करती है। अगला प्रश्न देखिए, गरीब आदमी का शमशान नहीं हो जाना चाहिए, इस कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। अब आपने देखा होगा कि वहाँ पर बाढ़ का कार्य चल रहा, सॉरी वो बाँध का कार्य चल रहा था, तो उसे वहाँ से खाली करके जानी थी ज़मीन, लेकिन उसके पास तो वही झोपड़ी थी। तो उसने तब ये लाइनें कही है, देखो क्या हुआ। गरीब आदमी का शमशान नहीं उजड़ना चाहिए, इस कथन का आशय है कि गरीबों का घर नहीं छीनना चाहिए, यानी जो गरीब लोग होते हैं उनका घर कभी नहीं छीनना चाहिए। एक दिन जब माटी वाली मजदूरी करके घर पहुँचती है तो उसके पति की मृत्यु हो चुकी होती है। अब उसके पास कोई अपना नहीं था, उसे अपने पति के अंतिम संस्कार की चिंता थी, यानी उसे अपने पति का अंतिम संस्कार करना था। क्योंकि बाँध के कारण सारे शमशान पानी में डूब चुके थे, लेकिन बाँध बनने के कारण जो शमशान थे वो सब कुछ पर डूब गए थे पानी में। उसे उसे लिए अब घर भी शमशान के समान लग रहा था, ठीक है, इसलिए उसने उस स्थान को क्या कहा, शमशान। बाँध बन रहा था इसलिए जो शमशान घाट थे वो सब पानी में डूब चुके थे, तो वहाँ बूढ़े को ले जाया नहीं जा सकता था। वो बूढ़े को अपने घर पे ही लेके बैठी थी, अब उसका घर खुद ही शमशान लग रहा था, इसलिए उसने कहा कि गरीब आदमी का शमशान नहीं होना चाहिए, उसे घर नहीं कहा, उसे क्या कहा, शमशान। फिर विस्थापन की समस्या पर अनुच्छेद, विस्थापन की समस्या के बारे में आपको लिखना है। नागरिकों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर बसना विस्थापन कहलाता है। यह लोगों पर विपत्ति आने के कारण होता है, यानी जब लोग संकट में आते हैं तब ऐसा होता है। जैसे भूकंप के कारण, बाढ़ के कारण, बाँध के कारण, बिजली के परियोजना के लिए, इन सभी कारणों की वजह से लोगों को अपना स्थान छोड़ना पड़ता है, उन्हें कहीं और जाके रहना पड़ता है, उसे अपन विस्थापन कहते हैं। यह लोगों के विकास को अवरुद्ध करने के साथ देश के विकास को भी काफ़ी हद तक रोकता है, यानी जब ये सारी चीज़ें होती है तो एक व्यक्ति का खुद का विकास भी रुक जाता है और देश का विकास भी रुक जाता है। यह लोगों से उनका कमाने का जरिया, उनका घर, ज़मीन सब छीन लेती है। अब क्या होता है कि लोग जहाँ कर रहते हैं वहाँ कमाई करते हैं, उन कमाई का जरिया छीन जाता है, घर ज़मीन छीन ली जाती है। उनके बच्चों का विकास को यह बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, यानी उनके खुद के बच्चे भी नहीं वहाँ पर हैं तो उनको भी प्रभावित करेगा ये। हमारे सामने विस्थापन के कारण बहुत विरोध हुए विरोधों के उदाहरण है, जैसे नर्मदा आंदोलन, यानी इसने बताया है कि विस्थापन की वजह से नर्मदा के आसपास रहने वाले लोग थे, उनको वहाँ से हटना था, लेकिन उन्होंने आंदोलन किया था। हमें इस विषय में ध्यानपूर्वक सोचना चाहिए, क्या हमारा विकास उन गरीब और असहाय वर्गों के घरों मकान पर होगा? यानी उसने कहा कि हमारा विकास उन गरीब और असहाय वर्ग के घर मकानों पर होगा, यानी उनके लिए हम क्या मदद कर पाएंगे, ये हमें सोचना चाहिए। विस्थापन की सबसे बड़ी समस्या है, ये अनुच्छेद है। तो इस प्रकार हमने इस चैप्टर के आठ प्रश्न के क्वेश्चन आंसर अभी इस वीडियो में देखे, इनका पीडीएफ आपके ग्रुप में आ जाएगा, आप देख के अच्छे से लिखें और भी अच्छे आंसर यदि आपके पास है तो आप लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए, बहुत जल्दी आपके लिए टेस्ट की व्यवस्था की जाएगी, यस, क्योंकि कृतिका का जो सिलेबस है, जितने पार्ट आपके अभी आने हैं एग्ज़ाम में, इन कोविड के कारण जो सिलेबस कम हो चुका है और जितने आने उतने पार्ट पूरे हो चुके हैं। यानी कृतिका की बुक अपने नाइन्थ क्लास के लिए जो फ़िलहाल जो सिलेबस उसकी कंप्लीट हो चुकी है, बाकी वाले सारे पार्ट कटे हुए हैं, तो इतने चैप्टर ही आएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो मैंने पढ़ाए, एक पढ़ा है जिस इस जल प्रलय में, एक पढ़ा है मैंने मेरे संग की औरतें, एक पढ़ा है मैंने माटी वाली। तो मेरे हिसाब से मैंने तीन चैप्टर ही पढ़े हैं, उनमें से ही आना है। तो आप थोड़ा सा ध्यान रखें, इनको पढ़ें, समझें। कोई भी डाउट हो तो विद्यालय में आके या मुझे निजी संपर्क करके इस डाउट को क्लियर करें। कॉपी में काम अवश्य करें, किसी भी समय आपसे कॉपी मंगवाई जा सकती है चेक करने के लिए। और हम देख रहे हैं कि बहुत कम व्यू होते जा रहे हैं, तो आप सभी से निवेदन है कि अपने मित्र, अपने सहयोगियों को कहें कि अधिक से अधिक वीडियो को देखें, समझें और उसे कॉपी में नोट करें, क्योंकि गवर्नमेंट ने ऐसा गाइडलाइन जारी किया है कि इस बार एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आने पर ही उसे प्रमोट किया जाएगा। तो आपके हित की बात है ये, आप सभी वीडियो को पूरा देखें, अच्छा लगे उसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगले टॉपिक के साथ हम फिर हाजिर होंगे, तब तक धन्यवाद।